तुला राशि वालों।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि माता रानी के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देख लो, भगवान का चमत्कार कानों में सुना यकीन नहीं होता है ना, आप अपनी आंखों से देख लो भगवान का बड़ा चमत्कार। अरे वाह, इसे कहते हैं किस्मत का खेल और भगवान का चमत्कार। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि अब आप अपनी जीवन को राजा महाराज की तरह बना सकते हैं। जी हां दोस्तों, धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी आपके ऊपर प्रसन्न हो चुकी है, आपके ऊपर मेहरबान हो चुकी है और साथ ही साथ नंदी महाराज भी आपको वह चीज देने वाले हैं जो आप जिंदगी भर याद रखोगे, अगले सात जन्म तक भूल नहीं पाओगे। जी हां, तो ऐसी कौन सी चीज नंदी महाराज और माता रानी लक्ष्मी जी आपको देने वाले हैं, आपके घर में किस तरह से धन दौलत की बारिश करने वाले हैं, किस तरह से रुपए पैसे का बरसात होने वाला है, सभी लाभ हानि के बारे में विस्तार पूर्वक आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। बस आप थोड़ा सा समय देकर, आप अपने कीमती समय में से थोड़ा सा समय निकालकर वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिएगा। अगर आप अंत तक देख लोगे तो दोस्तों आपके दोनों आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे। जी हां, आप अपनी आंखों से आंसू नहीं रोक पाओगे। जी हां, आखिर क्यों ऐसा कौन सा चीज आपको मिलने वाला है, आपके जीवन में क्या चमत्कार होने वाला है, यह सवाल आपके मन में गूंज रहा होगा। लेकिन चिंता ना करें, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में तो चर्चा करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं, जो कि सभी जानकारियां ग्रह गोचर के आधार पर 101% सत्य होने वाली है। सबसे पहले भगवान नंदी महाराज के सभी सच्चे भक्त एक साथ मिलकर वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय हो नंदी महाराज, जय मां लक्ष्मी लिख दीजिएगा और साथ ही साथ अपनी मनोकामना भी लिख दीजिएगा, क्योंकि नंदी महाराज सबकी सुनते हैं और सबकी झोली भरते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मान्यता ऐसी है कि जो भी भक्त नंदी महाराज जी के कानों में सच्चे दिल से अपनी मनोकामना कहते हैं, उनकी मनोकामना पूरी होने लगती है। तो आप भी कह सकते हैं, आपकी भी इच्छा पूरी होगी। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भगवान के घर देर जरूर है परंतु अंधेर नहीं। भगवान हमें जब देते हैं तो छप्पर फाड़ के देते हैं। दोस्तों, ऐसी खुशियां हमारी जीवन में आ जाती है जिनके बारे में हम ना ही कभी कल्पना कर सकते हैं और ना ही कुछ कह सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ऊपर वाले उस परमात्मा की लीला अजब गजब की है। हमारे जीवन काल में कब कौन सा भूचाल आ जाए या अच्छे समय आ जाए, इसका कोई ठिकाना नहीं है। जी हां दोस्तों, अब आप सभी को बता दें कि भगवान की महिमा महान है, क्योंकि दोस्तों भगवान ही एक ऐसा जगह है जहां एक मांगने से हजार मिलती है।
जी हां, और यह समय से आपकी कुंडली में एक ऐसा परिवर्तन लेकर आने वाले हैं, एक ऐसा मोड़ लेकर आने वाले हैं जिससे कि दोस्तों आपकी पूरी जिंदगी ही बदल जाएगी। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह समय से आप सभी के जीवन काल में जो शुभ घटना होने वाली है, देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। जी हां दोस्तों, दोस्तों आपको बता दें कि आपके साथ साथ पूरे परिवार भी खुशी में सराबोर रहेंगे। जी हां दोस्तों, और आप सभी को बता दें कि जो भी लोग आपसे अच्छे से बात नहीं करते थे, आपको महत्व नहीं देते थे, आपको वैल्यू नहीं देते थे, वे लोग भी अब आपकी पीछे पीछे घूमने लगेंगे। जी हां दोस्तों, हम आपकी सभी को बता दें कि आपकी तरक्की और आपकी प्रगति देखकर दुश्मनों के आंखों से नींद, चैन, भूख, प्यास सब कुछ उड़ने वाले हैं। जी हां दोस्तों, क्योंकि ऐसा परिवर्तन कई सालों बाद कुंडली में दिखाई देता है और जब दिखाई देता है तो बवाल खड़ा हो जाता है। जी हां, अब आपकी जिंदगी में ऐसा बवाल खड़ा होगा, आपकी जिंदगी में ऐसी परिस्थिति आएगी जिससे आपको भिखारी से सीधा राजा बना देंगे। जी हां, क्योंकि दोस्तों अब आपकी तरक्की का पहिया घूम चुका है। मां लक्ष्मी अब आपकी कुंडली में विराजमान हो चुकी है, जो कि दोस्तों अब आपकी जिंदगी में बड़ी बड़ी सफलता मिलने वाली है। आपकी कुंडली में कुछ ऐसे शुभ योग का निर्माण हो रही है, कुछ ऐसी राजयोग का निर्माण हो रही है जो कि सीधा सीधा आपके जीवन पर पड़ने वाली है और इससे आपके जीवन में कई सारे बदलाव, कई सारे परिवर्तन लेकर आने वाले हैं। इन्हें अगर आप अच्छे से समझ लेंगे, समय रहते जान लेंगे, तो दोस्तों इस बात की गारंटी हम लेते हैं कि आपको अपने जीवन काल में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा। जी हां दोस्तों, दोस्तों आपको बता दें, जो भगवान की बनाई हुई रास्तों पर चलते हैं, धीरे धीरे ही सही, लेकिन समय आने पर उन्हें सब कुछ अपने आप मिल जाता है। क्योंकि दोस्तों भगवान कहते हैं, तू करता वही है जो तू चाहता है, मगर होता वही है जो मैं चाहता हूं। इसीलिए तू वो कर जो मैं चाहता हूं, फिर देख होगा वही जो तू चाहता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, जीवन में तरक्की करना चाहते हैं और इन गरीबी रेखा से पार पाना चाहते हैं, तो यह सब कुछ मोहमाया छोड़कर भगवान को याद कीजिए और भगवान पर भरोसा रखिए। भगवान कभी भी अपने भक्तों को ना खाली रखते हैं और ना निराश करते हैं, क्योंकि दोस्तों भगवान की महिमा ही कुछ ऐसी महान है जो कि आज तक किसी ने नहीं समझ पाया। दोस्तों अगर आप भी भगवान पर विश्वास रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में लिखें, जय मां लक्ष्मी, जय हो कुबेर महाराज। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि यह समय से धन की देवी महालक्ष्मी और भगवान कुबेर महाराज कौन कौन से संकेत आज आपको देने वाले हैं, क्या क्या लाभ होंगे, क्या क्या गलतियां नहीं करनी है।
आपको अपने व्यापार, व्यवसाय, कैरियर, बिजनेस में, आपको अपने निजी जीवन में, आर्थिक जीवन में व आपको पारिवारिक माहौल में सभी जानकारियां विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, आज खुशी से झूम उठोगे क्योंकि आज कई राजयोग, कई धन योग का निर्माण होने से आज लाभ की स्थिति बनी रहेगी। जी हां, दिन भर लाभ की स्थिति बनी रहेगी। समाज में जो काम आपके अधूरे थे वो आज आप पूरे कर सकते हैं। दोस्तों, आपकी कुंडली में जो घातक योग बन रहे हैं, इस घातक योग की वजह से आपके जीवन काल में कई सारे बदलाव लेकर आ रहे हैं। कुछ बदलाव आपके लिए सकारात्मक भी होंगी और लाभ के लिए भी होंगी, लेकिन कुछ ऐसे बदलाव है जो आपको थोड़े बहुत परेशान कर सकते हैं और अगर समय पर सावधान नहीं हुए तो नुकसान भी हो सकता है। क्योंकि दोस्तों, जब जब ग्रह परिवर्तन होते हैं तब तब हमारे जीवन में कुछ ना कुछ बदलाव जरूर होते हैं और इस बार भी आपके जीवन में बहुत बड़े बड़े बदलाव हो रहे हैं और इस समय आपके परिवार में भी बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाले हैं। इसकी चर्चा आगे हम वीडियो में करेंगे, बस अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो के अंत में हमने उपाय भी बताया है, उपाय आप लेकर ही जाएगा क्योंकि उपाय बहुत ही लाभकारी उपाय बताते हैं जो कि 100% वर्किंग उपाय है। आप सच्चे और ईमानदार लोगों से मिलना पसंद करते हैं, लेकिन आज आपकी मुलाकात उनसे होगी जो मुखौटे लगाए रखते हैं। उन्हें पहचानने की कोशिश करें। आपसे जल्दी फैसले लेना समय की मांग रहेगी। किसी भी फैसले को अंतिम रूप देने से पहले अच्छी तरह सोच लें और फैसले लेने तक कोई भी अन्य काम न करें। आज आपको अपनी शारीरिक फिटनेस को और भी दुरुस्त करने के लिए किसी से प्रेरणा मिलेगी। आए आप दिमागी तौर पर यह बात अच्छे से जानते हैं कि आपको अपनी फिटनेस को सुधारना है, लेकिन करने के नाम पर आप पीछे हटते रहे हैं। आए आज आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो चाहे खुद बहुत अच्छे रूप आकार का स्वामी न हो, लेकिन आपको अवश्य प्रेरित करेगा। आए आज आप कोई नया व्यायाम कार्यक्रम या खाने का नया पैटर्न शुरू कर सकते हैं। आए ग्रहों की स्थिति दर्शाती है कि आपके रास्ते में कोई बड़ी बाधा आने वाली है। इससे आपकी लव लाइफ और करियर दोनों ही प्रभावित होंगे। इस समय जरूरी है कि आप अपने पार्टनर की बातों और शब्दों पर भावनात्मक प्रतिक्रियाएं न दें। इसके स्थान पर उनकी हर भाव भंगिमा को निष्पक्ष होकर जांचें। इससे आपको सही फैसले लेने में मदद मिलेगी। आपके नए व्यापार विचार जो आपने सुझाए थे वे अब फल देने लगेंगे। आप अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने की सोच सकते हैं। यह अपने दम पर कुछ करने के लिए सबसे अच्छा समय है। संभावना है कि आप इस समय अपने नए व्यापार के लिए पर्याप्त वित्त पोषण प्राप्त करने में सक्षम होंगे।
आपको इस व्यवसाय को स्थापित करने के लिए विदेश में से किसी के साथ साझेदारी में काम करना पड़ सकता। आपके दिमाग में आज कोई अद्भुत विचार आएगा और आपको इसे हाथों हाथ केवल इसीलिए रद्द नहीं कर देना चाहिए क्योंकि आपको इसका हो पाना मुश्किल लग रहा है। आज बद्धा सोचने और ऊंचाइयों को छूने का दिन है। ऐसा करने के लिए आपको बाधाओं की सूची बनाकर अच्छी योजना बनानी अही और आप पाएंगे कि परेशानियों से खुद ब खुद समाधान नजर आने लगेंगे। आज रोड पर छोटी मोटी दुर्घटना होने की काफी आशंका बनी हुई है, इसीलिए गाड़ी चलाते हुए या गली पार करते हुए काफी सावधान रहें क्योंकि टक्कर हो सकती है। यहां तक कि अगर आप सावधान भी हैं तो भी आपको औरों की लापरवाही से चोट लग सकती है, इसीलिए रक्षात्मक तरीका अपनाएं। आज थोड़ी सी अतिरिक्त सावधानी रखने से आप बहुत बड़ी परेशानी से बच जाएंगे। आज आपको यह बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि आप क्या चाहते हैं और आपकी किसी भी संबंध से क्या अपेक्षाएं हैं। आपको यह भी महसूस हो सकता है कि आपके लक्ष्य आपके पार्टनर के साथ मेल नहीं खाते, लेकिन कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मतभेद बातचीत से सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए। आपकी समझाने मनाने की शक्ति बहुत अच्छी है, इसीलिए आपको उसका प्रयोग करना चाहिए। आज का दिन उनके लिए अच्छा है जो कि निर्माण के व्यवसाय से जुड़े है। आज के दिन आपको जांच परख कर निवेश करना है क्योंकि यह अवसर लघु समय के लिए है। अगर आप अपने लिए घर खरीदने की सोच रहे हैं तो आपको अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं। अपने इस चीज के लिए जो वित्तीय रणनीति बनाई थी उनका फल अब आपको मिल सकता है। आज आपको अपनी आरामदायक स्थिति से बाहर आकर कुछ गंभीर प्रयास करने हैं। सावधान रहें कि बिल्कुल परंपराओं के अनुसार चलने से आपको कुछ हासिल नहीं होगा। गंभीर होकर प्रयास करने से ही आपको बहाव के साथ बहते रहने के स्थान पर जीवन जीने की सही भावना आएगी। यह इस समय आपको मुश्किल जरूर लगेगा, लेकिन अगर एक बार आप यह कर गए तो आपका जीवन ही बदल जाएगा। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं एक अनमोल ज्ञान से। जीवन में अगर किसी को रुलाकर हवन भी कराओगे तो कोई फायदा नहीं, और अगर एक आदमी को भी हंसा दिया तो आपको अगरबत्ती जलाने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि खुशियां बांटने से ही खुशियां मिलती हैं और खुशियां चंदन की तरह होती है। दूसरों के माथे पर लगाओ तो अपनी भी उंगलियां महक जाती हैं। दोस्तों, ये चार दिन की ही जिंदगी है, हंसते रहिए, हंसाते रहिए। किसी ने क्या खूब कहा है, खाली हाथ आया था और खाली हाथ ही जाओगे, लेकिन खाली हाथ आने और खाली हाथ जाने के बीच आप जो कम करते हैं, आप जो एक दूसरे को भला करते हैं, मदद करते हैं, वह बड़ा ही मैटर करता है। जी हां, आपका वही धर्म लोगों के दिलों में राज करता है, इसलिए अच्छे बने, सच्चे बने। बात अगर आपको समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिखें राधे राधे जय हो। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की बात करते हैं। देखिए दोस्तों, आपको अपनी ही जिंदगी से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि आपकी जिंदगी आपको बहुत कुछ सीखने वाले हैं। जी हां, बता दें, जिस पर आप भरोसा कर रहे हैं उससे आपको धोखा मिलने वाला है, लेकिन जिसको आप अपना नहीं समझते हैं आखिरकार वही आपके लिए अपने होंगे। धन की देवी महालक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप सभी के जीवन काल पर पड़ चुकी है, जिससे अब आप मालामाल बनने वाले हो। जी हां दोस्तों, एक प्रकार से यूं कहे तो पूरे 10 लाख की पैसों की गड्डी हाथ लगेगी। लेकिन दोस्तों, आप इसे पहचानने में गलती मत करना, नहीं तो आप जिंदगी भर पछताओगे। जी हां, क्योंकि अपने पिछले समय में ये गलतियां की है और उसी की सजा आप अभी तक भुगत रहे हैं। अगर आप भी सही समय पर सही डिसीजन नहीं लगे, सही समय पर सही चीजों की पहचान नहीं करोगे तो अभी भी भुगतना पड़ सकता है। जी हां, आज का दिन आपके लिए पद व प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला है। आप पर बड़ों का साथ व सहयोग बना रहेगा। शुभ कार्यों में आपके पूरे रुचि रहेगी। आपको किसी काम की लेकर अकस्मात यात्रा पर जाना पड़ सकता है। आप अपने डेली रूटीन को बनाए रखें, नहीं तो आपके काफी कम रुक सकते हैं। आपको कुछ नए संपर्कों से लाभ मिलेगा। आप किसी जोखिम भरे काम में हाथ डालने से बचे, नहीं तो उसमें आपको समस्या आ सकती है। माता पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में जुड़े लोगों को प्रमोशन मिलने की संभावना बनती दिख रही है, इसलिए मेहनत करते रहे, प्रयास करते रहें। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मेहनत कभी भी आपका अभ्यास नहीं जाएगा। आप जितनी ज्यादा मेहनत करोगे आपको उतनी बड़ी कामयाबी मिलेगी। इस बात को लिख कर ले लो। आज का दिन आपके लिए आध्यात्म के कार्य से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा। आपका कामों पर पूरा फोकस रहेगा। आपको संतान की संगति की ओर विशेष ध्यान देना होगा, नहीं तो आपको उसे पूरा करने में समस्या आ सकती है। आप किसी की सलाह पर चलकर अच्छा नाम कमाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अधिकारियों का पूरा साथ मिलेगा। आपको किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मिलने का मौका मिल सकता है। आप अपनी किसी पुरानी योजना को लेकर परेशान रहेंगे। यदि आपने उसमें धन लगाया तो वह आपके लिए नुकसान लेकर आ सकती है। आपको यदि पार्टनरशिप में किसी काम को करने का मौका मिले तो वह आपके लिए अच्छा रहेगा। आप इस समय पार्टनरशिप साझेदारी में कार्य शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि अभी आपके लिए समय बहुत अच्छा है। आपके जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या नहीं आएगी। अगर थोड़ी बहुत समस्या आएगी भी तो वह लंबे समय के लिए नहीं रहेगा। आज का दिन आपके लिए मेहनत और लगन से काम करने के लिए रहेगा। व्यापार में आपको अच्छा लाभ मिलने वाला है। शिक्षा से जुड़े लोगों को मन मुताबिक काम मिल सकता है। आपका किसी नए मकान को खरीदने का सपना पूरा होगा। आप किसी से धन ना लें, नहीं तो आपको उसे पूरा करने में समस्या होगी। आपके माताजी का कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है, जिसके कारण आपके कामों में समस्या आएगी।
कार्य क्षेत्र में कोई आपके कामों को लेकर विरोध कर सकता है। आपका मन पूजा पाठ में खूब लगेगा, जिसे देखकर परिवार के सदस्य प्रसन्न रहेंगे और इससे आपका मन शांत रहेगा, आपको मानसिक शांति भी मिलेगी। इसलिए ईश्वर भक्ति पूजा पाठ में आप थोड़ा सा अपना ध्यान जरूर लगाएं, यह आपके लिए बेहतर होगा। इससे आपके जीवन की सभी बाधा दूर होंगे और सफलता मिलने लगेगा। आप कार्य में सफल होने लगोगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही सूझबूझ से आगे बढ़ाने के लिए रहेगा। व्यापार में आपको अच्छा लाभ मिलने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। औद्योगिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। आप सबको लेकर चलने की कोशिश में कामयाब रहेंगे। आप कोई जरूरी निर्णय बहुत ही सोच विचार कर लें, नहीं तो समस्या आ सकती है। आप अपने कामों के लिए योजना बनाएं, तभी वह पूरी हो सकती है। यदि आपने साझेदारी में किसी काम को किया है तो उससे आपको अच्छा लाभ मिलने की संभावना बनती दिख रही है। शेयर मार्केट में निवेश करने वाले लोग दिल खोलकर निवेश कर सकते हैं, क्योंकि आज का दिन भाग्य की दृष्टिकोण से निवेश के लिए बहुत अच्छा है। खासकर जो लोग शेयर मार्केट में या किसी अन्य फंड में निवेश करना चाहते हैं, वह लोग भी निवेश कर सकते हैं। अपने शरीर के विकास के स्थान पर मानसिक विकास के बारे में सोचें। आप अपने आप को शारीरिक रूप से तो फिट ही रखते हैं, लेकिन अपने अत्यधिक काम करने वाले मन का उतना ध्यान नहीं रख पाते। शांति रखें, किसी ऐसे मनोरंजक कार्यकलाप में हिस्सा लें जिससे आपके मन को भी ताजगी का अनुभव हो। अपना कुछ समय खुद को भी दें, एकाग्र रहने और ध्यान की कोशिश करें। अपने कई दिशाओं में भागते हुए मन को कोशिश करके अपने विचारों को एक दिशा देने की कोशिश करें। माहौल मस्ती का है। आपकी मुलाकात काफी आकर्षक व्यक्ति से हो सकती है। आप उसके साथ यादगार समय बिताएंगे। सितारे आपके पक्ष में हैं। यह आदमी आपका काफी करीबी बन सकता है। अभी के लिए अपनी काम संबंधी सभी चिंताओं को एक तरफ रख दें और इस खास आदमी के साथ खास समय के एक एक पल का आनंद लें। आपको कई नई बातें भी पता चलेंगी। अपने हाल फिलहाल इसलिए धन खोया क्यों कि आपने अविवेकपूर्ण तरीके से जल्दी पैसे देने वाली मृग तृष्णाओं वाली परियोजनाओं में पैसे लगाया। इस तरह की और परियोजनाओं आपके समक्ष आएगी, लेकिन आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करना है, अन्यथा आप वित्तीय परेशानी में फंस सकते हैं। आपको अपने निवेश के निर्णय चरणबद्ध तरीके से लेने हैं और विशेषज्ञों की राय के अनुसार आगे बढ़ना है। पर आपकी आदत है कि सिर्फ खाली प्रस्तुतिकरण एवं चमकती हुई चीज की तरफ भाग पड़ते हैं, जो कि आपको छोड़नी है।
आपने किसी परियोजना में अपना काफी समय और प्रयास लगाए हैं और आपको अब इसका फल मिलना शुरू हो जाएगा। दूरदृष्टि के साथ साथ आपके दृढ़ संकल्प और प्रयास भी रंग लाए हैं। आप कुछ नए बदलाव करना चाह रहे हैं, लेकिन वित्तीय बाधाएं हैं। आज आप सीमित साधनों से ही इन कामों को पूरा करने के सृजनात्मक तरीके खोज लेंगे। यह आपके लिए खासी शर्मिंदगी उठाने वाली स्थिति हो सकती है कि आपको अचानक अप्रत्याशित रूप से बहुत तेज गुस्सा आ जाए। अपने इस रिएक्शन के लिए अब अपने दिमाग पर जोर न डालें। गलतियां करने वाले आप अकेले नहीं हैं और गलतियां सबसे हो जाती हैं। पिछले कुछ दिनों से आप जिस भावनात्मक तूफान से गुजर रहे हैं, यह उसका नतीजा भी हो सकता है। सबसे पहले उसका समाधान करने की कोशिश करें। देखिए दोस्तों, आपकी किस्मत के सितारे कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए सफलता दिलाने वाला रहेगा। आपके प्रभाव और प्रताप में वृद्धि होगी और कारोबार में आपको अच्छी सफलता मिलने की संभावना बनती दिख रही है। बस आप मेहनत से कम करें, इस समय बड़ा लाभ होने का योग बन रहा है। नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे लोगों को कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आपको अपनी ऊर्जा को अच्छे कामों में लगाना होगा। आप शीघ्रता और भावुकता में आप कोई निर्णय लेने से बचें, नहीं तो समस्या हो सकती है। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, जल्दबाजी और भावुकता में लिया गया फैसला हमेशा गलत ही होता है। इसलिए कोई भी फैसला सोच समझ कर ले तो ये आपके लिए बेहतर होंगे। आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा। साझेदारी में यदि आपने किसी काम को किया था तो उससे आपका कोई नुकसान होने की संभावना बनती दिख रही है। आज का दिन आपके लिए सावधानी और सतर्कता बरतने के लिए रहेगा। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के मान सम्मान में वृद्धि होगी, जिससे उनकी पद प्रतिष्ठा भी बढ़ती दिख रही है। प्रेम जीवन जी रहे लोग उत्साहित रहेंगे और वह साथी को कहीं लॉन्ग ड्राइव पर लेकर जाने की योजना बना सकते हैं, जिससे आप दोनों का मन काफी प्रफुल्लित रहेगा। परिवार में यदि कोई कलह लंबे समय से पैर सारे हुए थे तो वह दूर होती दिख रही है। विद्यार्थियों को पढ़ाई के साथ साथ किसी अन्य काम के प्रति भी रुचि जागृत हो सकती है, जिसमें उन्हें परिवार के सदस्यों का पूरा साथ मिलेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप बहुत ही तोलमोल कर बोले, नहीं तो आपकी बात किसी को बुरी लग सकती है। आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है। आपको अपनी सेहत में चल रही समस्याओं को नजरअंदाज नहीं करना है, नहीं तो बाद में वह कोई बड़ी बीमारी बन सकती है। आप अपने जरूरी मामलों में लापरवाही करने से बचें। कारोबार में आपको धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है, जिसके कारण आपके काफी काम रुक सकते हैं। आपके परिवार में किसी सदस्य की कोई बात बुरी लग सकती है, लेकिन फिर भी आप उनसे कुछ नहीं कह पाएंगे। किसी नए घर को खरीदने का आपका सपना पूरा होगा। खासकर गाड़ी वहां या किसी मशीनरी चीज खरीदने की इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। गृहस्थ जीवन में चल रही समस्या।